जय माता दी आप सभी को मेरी ओर से। कैसे हो आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज का जो मेरा ब्लॉग है उसमें मैं आप लोगों को अपना जो मेरी रसोई की जो छत है वो गिर गई है वही मैं आप लोगों को दिखाऊंगी और शेयर भी करूंगी आप लोगों के साथ में, क्योंकि आप लोगों ने मुझे इतना ज़्यादा मोटिवेट किया है। कसम से इस वक्त में ना डिमोटिवेट करने वाले बहुत लोग मिले होंगे, पर आप लोगों ने मुझे इतना ज़्यादा मोटिवेट किया है, उसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और साथ में यही कहना चाहूँगी कि प्लीज़ कोई ऐसा ना सोचिएगा कि मैंने किसी के कमेंट का रिप्लाई नहीं दिया है। मैं आप लोगों के कमेंट का रिप्लाई भी देती हूँ, पर मुझे टाइम नहीं लगा, नहीं लग पा रहा है, आप सोच सकते हो, क्योंकि आजकल ना बाहर खाना बनाना पड़ता है और फिर मौसम भी ख़राब ही चल रहा है, तो इसकी वजह से ना सुबह भी जल्दी शाम भी जल्दी, इस करके तो थोड़ा सा बिजी हो गई हूँ, व्यस्त हो गई हूँ, माफ़ कीजिएगा। और हाँ, मुझे एक बात और कहनी है कि मुझे किसी ने कहा था कि आपने जो सरकारी लाभ मिलता है हमें, तो आपने उनके पास जाना था, अपनी पंचायत में जाना था या फिर कहीं और जाना था और वहाँ से आपको कुछ हेल्प मिलेगी। तो आज अगर मैं मेरे या तो वार्ड मेंबर है या प्रधान है या वीडीसी मेंबर है या हमारे जो अर्की वार्ड का कोई भी सरकारी सदस्य है, अगर मेरी वीडियो देखेगा, मुझे तो नहीं लगता है कि देखे देखते होंगे या देखेगा, मैं नहीं कह सकती हूँ, पर मैं इतना ज़रूर कहूँगी अपनी वीडियो के माध्यम से कि जिन लोगों ने मुझे ये कहा कि बोला आप लोगों को क्या लगता है कि मैंने कभी प्रधान जी से इस बारे में बात नहीं की। मैंने एक बार नहीं, कम से कम बीस बारी अपना जो हमारा ग्राम पंचायत की जो प्रधान जी है उनसे मैंने कई बार बात की कि मेरी माता जी है और आप इनको बीपीएल में ले लो, पर ये बीपीएल से बाहर है, इनको आज तक कोई भी जितनी भी सरकारी योजना है उसका कभी भी लाभ नहीं मिला है। और अभी भी पीछे अप्रैल माह में जो बीपीएल के चुनाव होते हैं तो वही बैठक होती थी, उसमें मैं खुद गई, क्योंकि प्रधान जी भी जानते हैं और गांव के लोग भी जानते हैं, वार्ड मेंबर भी जानती है कि मेरी माता जी चलने में असमर्थ है, वो नहीं जा सकते हैं। तो मैं खुद गई उनके पास चल करके, और उस टाइम मुझे प्रधान जी ने क्या जवाब दिया था, ये जवाब दिया था कि आप यहाँ पे ना पूरे ही है बीपीएल में जितने लोग हैं, आप किसी एक का नाम कटवा दो। मैं क्यों कटवाऊँ किसी एक का नाम, प्रधान आप हैं, वो आपको देखना है कि किसको ज़्यादा ज़रूरत है और किसको नहीं है। मैं ये नहीं बोलती हूँ, लोग हमारे यहाँ पे मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जिनको कि हर एक सरकारी सुविधा मिल चुकी है, पर फिर भी वो आज तक बीपीएल में ही है, और जो है तो उनका जो परिवार है वो अच्छा खासा परिवार है।
और जब कोई एक गरीब आवाज़ उठाता है ना तो उसकी कोई नहीं सुनता है, कोई भी नहीं सुनता है। मैंने गौशाला के लिए एक डेढ़ साल पहले ही मतलब फॉर्म भराए थे, तो आज तक उसका कोई पैसा नहीं निकला है, क्योंकि उन्होंने बोला कि वे जर्नल है, सबके लिए गौशाला को पैसे मिलते नहीं मिले। मैंने घर के लिए कई बार प्रधान जी से अपील की, मुझे कोई भी फैसिलिटी है वो कहीं नहीं, कहीं से भी नहीं मिली है और ना ही मेरी जो कहीं भी सुनवाई नहीं हो पाई है। और आगे जो है तो आप जो मेरे घर की कंडीशन है वो मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। आप लोग ही बताइए, कोई मेरा मार्गदर्शन कीजिए कि मैं आखिर जाऊँ तो कहाँ जाऊँ। क्या जो सरकारी योजनाएं हैं वो सिर्फ कागज़ों तक छप करके रह जाती है या फिर वो बड़े लोग ही उनका लाभ उठाते हैं। जिस दिन तूफ़ान आया ना उस दिन ये जो रसोई है उसकी छत ना पूरी उड़ गई है, ये देखिए। और इसकी जो अंदर का जो सामान है वो टूट के अंदर की तरफ बिखर गया है। और मेन समस्या इसकी है, यहाँ ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, यहाँ मेन पीछे से सड़क है। और जब ये सड़क बनाई थी ना तब प्रधान जी ने बोला था कि मैं यहाँ पे पक्का डंगा लगाऊंगा, तो आज तक वहाँ कोई पक्का डंगा नहीं लगा है। और ये देखिए इसमें दरार पड़ चुकी है, ये पूरी तरह से टूट गया है। हम किस तरह से खाना बना रहे हैं, कैसे कैसे जी रहे हैं, गुजर रहे हैं। हमें ये नहीं था कि ऐसा होगा, हमने कभी सोचा नहीं था। चलो नुकसान होता रहता है, मैं मानती हूँ कुदरत के आगे भी कोई कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। पर जो योजनाएं हमारे लिए बनी हैं वो हम तक क्यों नहीं पहुंच पाती है। ये देखिए अब तो आज तीन दिन हो गए जो बारिश बंद है और यहाँ पे पूरा बहुत बुरे हाल थे, पूरा पानी से भरा हुआ था ये। और साथ में ना यहाँ पर उस दिन जिस दिन हमने उठाया सामान तो जैसे ही लाइट भी नहीं कटी थी, कुछ भी नहीं कटा था, और यहाँ पर पूरे इस रसोई घर में ना करंट फैला हुआ था। और होता ये इंसान अपनी ज़रूरत से छोटा मोटा सामान इकट्ठा करके रखता ही है, तो जैसे ही यहाँ पर गिरा और ऊपर से तो पानी वगैरह आया, जिसके चलते ना सारा सामान भी जो कि हमने ना बहुत मुश्किल से थोड़ा थोड़ा करके अपने मतलब गुजारे के लायक जोड़ा ही था। मैं ये नहीं बोलती कि मेरे घर पे क्या था क्या नहीं था, पर होता ही अपनी ज़रूरत के हिसाब से ना इंसान थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ जोड़ के रखता है, तो क्या फ़ायदा हो उसका जोड़ने का। देखिए आज घर पूरा इस तरह से ये खंडर बन गया, तो हमने ना इसको बड़ी मुश्किल से खाली किया फिर बाद में। ये देखिए ये हालत है इसकी, ये देखिए मैंने थोड़ी सी क्लिप आप लोगों के साथ में शेयर की है। साथ पूरा घर भी बर्बाद हो गया, जो कुछ थोड़ा बहुत कमाया हुआ था, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी चीज़ें अपनी ज़रूरत के हिसाब से इकट्ठा करी थी वो भी टूट गई, सामान भी। और जैसे ही घर में अंदर पानी घुसा ना, बेड बिस्तरे सब कुछ गीला पड़ा है, बहुत कुछ बहुत कुछ टूट गया है। और खाना मैं आजकल ना बाहर लकड़ी इकट्ठा करके ना बाहर चूल्हे पे बनाती हूँ। और दो दिन ना हमने कुछ नहीं बनाया रात के टाइम, सुबह की बच, एक दिन हमने कुछ नहीं खाया और एक दिन हमने ना जो सुबह की बची हुई रोटी थी वो खाई।
तो आप आइडिया लगा सकते हैं। मुझे बहुत सारे लोग आप लोगों ने मुझे बहुत बोला कि दुख मत करो, ये मत करो, पर कहीं ना कहीं से ना टेंशन आ ही जाती है। हम लाख कोशिश कर लें, ये सब इतनी जल्दी अचानक से हो गया। दस ग्यारह दिनों में जो होने लगा ना, फिर वो लगातार होता ही रहा। तो ऐसे में ना टेंशन तो होगी ना, क्या कर सकते हैं, किससे हेल्प मांगे हम और कहाँ जाएं। कोई भी रास्ता जो है ना, वो सारे रास्ते बंद है, कोई भी रास्ता यहाँ से नहीं दिख रहा, वहाँ से नहीं दिख रहा है। और मुझे ना किसी ने कमेंट भी किया था कल कि मेरी मम्मी बीमार है और हमारे पास गाय, तो इस वक्त ना मेरी कंडीशन ऐसी नहीं है कि मैं गाय ख़रीद सकूं। अगर मेरे पास पैसे होते ना तो मैं कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके ना अपने घर की चादर तक ले आती। नहीं है जुगाड़, जो भी था ना इतना नहीं है मेरे पास कि मैं पशु ख़रीदूँ फिर से दोबारा। ख़रीदूँगी, लाऊँगी, पर इतनी जल्दी नहीं ला सकती, है ना। और आपको पता ही है मेरे लिए तो चालीस पचास हज़ार रुपया करना भी बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा नहीं हो पा रहा। तो ऐसे में मैं गाय पशु ख़रीदना, आपको पता ही है कितने महंगे पशु मिलते हैं, नहीं ख़रीद पाऊँगी। और बस भगवान से एक ही प्रार्थना करती हूँ कि भगवान जो तू ले गया ना वो ही काफ़ी है, अब और कुछ मत छीनना, क्योंकि अब कुछ भी देखने सुनने की हिम्मत नहीं रही है। सब कुछ होते हुए भी ना सड़क पर आ गए हैं। अब सभी लोग अपना ध्यान रखिएगा, टेंशन मत कीजिएगा। आप लोग मेरे साथ में हो, आप लोगों का हौसला बहुत काफ़ी है। फिर मैं आपको एक नए ब्लॉग में मिलने की कोशिश करूँगी। जय माता दी।